नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आज हम आपके सामने लेकर के आए हैं भारत के प्रेसिडेंट्स की सूची और उनके बारे में काफी रोचक बातें। दोस्तों, राष्ट्रपति भारत में राज्य का प्रमुख होता है, उसे देश का प्रथम नागरिक कहा जाता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद बावन में कहा गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा और अनुच्छेद 53 के अनुसार संघ की सभी कार्यकारी शक्तियां उसके द्वारा सीधे या उसके अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से निष्पादित की जाएंगी। दोस्तों, तो चलिए बिना समय गवाए शुरू करते हैं भारत के राष्ट्रपतियों के बारे में रोचक बातें। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। दोस्तों, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के पहले राष्ट्रपति थे जिन्होंने दो बार राष्ट्रपति के रूप में काम किया। वह संविधान सभा के अध्यक्ष और भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के प्रमुख नेता भी थे। 26 जनवरी 1950 से 13 मई उन्नीस सौ बासठ तक इन्होंने दो बार president of India के रूप में कार्य किया। उन्नीस सौ बासठ में उन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। दोस्तों, भारत के दूसरे राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्म 5 सितंबर 1888 यानी 1888 को हुआ था और इस दिन को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। उन्नीस सौ चौपन, 1954 में उन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। दोस्तों, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने 13 मई उन्नीस सौ बासठ से 13 मई 1967 तक भारत के राष्ट्रपति के रूप में कार्यकाल संभाला। दोस्तों, डॉक्टर जाकिर हुसैन भारत के तीसरे और पहले मुस्लिम राष्ट्रपति बने और उनके पद पर रहते हुए उनकी मृत्यु हो गई। तत्कालीन उपराष्ट्रपति वीवी गिरी को कार्यवाहक राष्ट्रपति बनाया गया था। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश मोहम्मद हिदायतुल्लाह 20 जुलाई 1969 से 24 अगस्त 1969 तक कार्यवाहक राष्ट्रपति बने। दोस्तों, डॉक्टर जाकिर हुसैन ने 13 मई 1967 से 3 मई 1969 तक कार्य किया। मोहम्मद हिदायतुल्लाह को 2002 में भारत सरकार द्वारा कला के क्षेत्र में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। उन्होंने शिक्षा में भी क्रांति ला दी थी।
तो दोस्तों, भारत के चौथे राष्ट्रपति वीवी गिरी साहब थे। वीवी गिरी भारत के चौथे राष्ट्रपति बने और उनका पूरा नाम वराहगिरी वेंकट गिरी था। वे निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में राष्ट्रपति चुने जाने वाले एकमात्र व्यक्ति बने। 1975 में उन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया। दोस्तों, भारत के पांचवें राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद साहब बने। वे दूसरे राष्ट्रपति थे जिनकी मृत्यु राष्ट्रपति के पद पर हुई और बीडी जत्था को कार्यवाहक अध्यक्ष बनाया गया। 24 अगस्त 1974 से 11 फरवरी 1977 यानी 24 अगस्त 1974 से 11 फरवरी 1977 तक उन्होंने राष्ट्रपति पद का कार्यभार संभाला। दोस्तों, भारत के छठे राष्ट्रपति नीलम संजीव रेड्डी साहब बने। नीलम संजीव रेड्डी साहब वो अकेले आदमी थे जो अनअपोज्ड इलेक्ट हुए। 25 जुलाई 1977 से 25 जुलाई 1982 तक, यानी 25 जुलाई 1977 से 25 जुलाई 1982 तक वह राष्ट्रपति पद पर रहे। वह आंध्र प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री थे। वह सीधे लोकसभा अध्यक्ष के पद के लिए चुने गए और सबसे कम उम्र के राष्ट्रपति बने, जिन्होंने राष्ट्रपति भवन पर कब्जा किया और राष्ट्रपति पद के लिए दो बार चुनाव लड़ा। दोस्तों, भारत के सातवें राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह जी बने। यह पहले सिख President थे। राष्ट्रपति बनने से पहले वे पंजाब के मुख्यमंत्री और केंद्र में भी मंत्री रहे। उन्होंने भारतीय डाकघर विधेयक पर पॉकेट वीटो का भी इस्तेमाल किया। उनकी अध्यक्षता के दौरान कई घटनाएं हुई, जैसे operation blue star, Indira Gandhi ji की हत्या और उन्नीस सौ चौरासी के सिख विरोधी दंगे। 25 जुलाई 1982 से 25 जुलाई 1987 तक वह राष्ट्रपति पद पर रहे। दोस्तों, भारत के आठवें राष्ट्रपति आर वेंकट रमन साहब रहे। ये 25 जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी यानी 1987 और 25 जुलाई 1992 तक यह कार्यकाल में रहे। इससे पहले वे 1984 से 1987 तक भारत के उपराष्ट्रपति थे। उन्हें दुनिया के विभिन्न हिस्सों से कई सम्मान प्राप्त हुए हैं। वह भारत के स्वतंत्रता संग्राम में उनके योगदान के लिए ताम्रपत्र के भी प्राप्त करता है। इसके अलावा रूसी सरकार ने तमिलनाडु के पूर्व प्रधानमंत्री कुमार स्वामी कामराज के यात्रा वृत्तांत को लिखने के लिए सोवियत भूमि पुरस्कार से सम्मानित किया था।
दोस्तों, भारत के नौवें राष्ट्रपति डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा जी रहे। इन्होंने 25 जुलाई 1992 से 25 जुलाई 1997 तक राष्ट्रपति पद को संभाला। 1952 से 1956 तक वे भोपाल के मुख्यमंत्री और 1956 से 1967 तक कैबिनेट मंत्री रहे। कानूनी पेशे में उनकी बहु उपलब्धियों के कारण इंटरनेशनल बार एसोसिएशन ने उन्हें living legend of law award of recognition दिया। भारत के दसवें राष्ट्रपति के आर नारायणन साहब बने। ये पहले दलित President थे। 25 जुलाई 1997 से 25 जुलाई 2002 तक ये राष्ट्रपति रहे और देश के सर्वोच्च पद को प्राप्त करने वाले पहले मलयाली व्यक्ति थे। वह लोकसभा चुनाव में मतदान करने वाले पहले राष्ट्रपति थे और उन्होंने राज्य विधानसभा को संबोधित किया था। दोस्तों, अब समय आता है ग्यारहवें राष्ट्रपति और भारत के सबसे लोकप्रिय राष्ट्रपति के बारे में बात करने का, doctor APJ Abdul Kalam, the missile man. Doctor APJ Abdul Kalam ने 25 जुलाई 2002 से 25 जुलाई 2007 तक भारत के राष्ट्रपति के रूप में कार्यकाल संभाला। वे पहले वैज्ञानिक थे जिन्होंने राष्ट्रपति पद का कार्यकाल संभाला था और भारत के पहले राष्ट्रपति जिन्होंने सबसे अधिक मत प्राप्त किए। उनके निर्देशन में रोहिणी वन उपग्रह, अग्नि और पृथ्वी मिसाइलों का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया गया। 1974 1974 के मूल परमाणु परीक्षण के बाद 1998 में भारत में किए गए पोखरण द्वितीय परमाणु परीक्षण में उन्होंने एक महत्वपूर्ण राजनीतिक, संगठनात्मक और तकनीकी भूमिका में देखा गया। 1997 में उन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया। दोस्तों, भारत की बारहवीं राष्ट्रपति और पहली महिला राष्ट्रपति श्रीमती प्रतिभा सिंह पाटिल राष्ट्रपति बनने से पहले वह राजस्थान की राज्यपाल थी। 1962 से 1985 तक वह पांच बार महाराष्ट्र विधानसभा की सदस्य रहीं और 1991 में अमरावती से लोकसभा के लिए चुनी गईं। इतना ही नहीं, वह सुखोई उड़ाने वाली पहली महिला अध्यक्ष भी थी। 25 जुलाई 2007 से 25 जुलाई 2012 तक प्रतिभा सिंह पाटिल ने भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल संभाला। दोस्तों, भारत के तेरहवें राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी जी थे। 25 जुलाई 2012 से 25 जुलाई 2017 तक वह राष्ट्रपति रहे। राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने से पहले प्रणब मुखर्जी केंद्र सरकार में वित्त मंत्री थे। उन्होंने 1997 में सर्वश्रेष्ठ संसदीय पुरस्कार और 2008 में भारत के दूसरे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। 31 अगस्त 2020 सोमवार को चौरासी वर्ष की आयु में उनका निधन हो गया।
दोस्तों, भारत के चौदहवें राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी थे। रामनाथ कोविंद जी का जन्म 1 अक्टूबर 1945 को भारत के उत्तर प्रदेश में हुआ था। वह एक भारतीय वकील और राजनीतिज्ञ हैं। वह भारत के चौदहवें और वर्तमान राष्ट्रपति से पहले के राष्ट्रपति थे। वह 25 जुलाई 2017 को राष्ट्रपति बने और भारतीय जनता पार्टी के सदस्य हैं। ये बिहार के पूर्व राज्यपाल हैं। राजनीतिक समस्याओं के प्रति इनके दृष्टिकोण ने इन्हें राजनीतिक क्षेत्र में प्रशंसा दिलाई। एक राज्यपाल के रूप में उनकी उपलब्धियाँ विश्वविद्यालयों में भ्रष्टाचार की जाँच के लिए एक न्यायिक आयोग का निर्माण करती हैं। 25 जुलाई 2017 से 21 जुलाई 2022 तक यह राष्ट्रपति पद पर आसीन रहे। दोस्तों, भारत के पंद्रहवें राष्ट्रपति और दूसरी लेडी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। द्रौपदी मुर्मू 21 जुलाई 2022 को भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति बनी। द्रौपदी मुर्मू का जन्म 20 जून 1958 को उड़ीसा के मयूरभंज ज़िले के ऊपर बेड़ा गाँव में बिरंची नारायण टुडू के एक संताली आदिवासी परिवार में हुआ था। वह झारखंड की पूर्व राज्यपाल हैं। द्रौपदी मुर्मू 2007 में ओडिशा विधानसभा द्वारा सर्वश्रेष्ठ विधायक विधानसभा के सदस्य के लिए नीलकंठ पुरस्कार प्राप्त किया है। 21 जुलाई 2022 से आज तक द्रौपदी मुर्मू जी भारत के राष्ट्रपति पद को संभाल रही हैं। दोस्तों, जो लोग कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं और सभी राष्ट्रपतियों के नाम याद रखना चाहते हैं, वह ये दो लाइनें ज़रूर याद कर लें। राजू की राधा जाकर गिरी फखरुद्दीन रेड्डी की जेल में, तब रमा शंकर नारायण की कलम से निक, प्रतिभा निकली प्रणव राम और द्रौपदी की। इसमें आपको सभी राष्ट्रपति लाइन वाइज यानी क्रमबद्ध तरीके से याद हो जाएँगे और आपको बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। आप सभी लोगों ने देखा कि 25 जुलाई एक इंपॉर्टेंट डेट है जब सभी राष्ट्रपति अपने राष्ट्रपति पद की शपथ लेते हैं और कार्यकाल संभालते हैं। तो 25 जुलाई को आपको याद रखना है। 25 जुलाई पे ही आपके जितने भी राष्ट्रपति हैं वो सभी आए, एक्सेप्ट द्रौपदी मुर्मू जो हैं ये 21 जुलाई को आई, बाकी सभी जो हैं ये 25 जुलाई से चालू हुए और 25 जुलाई पे ही जाकर के इन्होंने अपना कार्यकाल कंप्लीट किया। राजेंद्र प्रसाद साहब 26 जनवरी से शुरू होकर के 13 मई तक गए थे, इसलिए वहाँ पर थोड़ा 13 मई का रहेगा, लेकिन आप लोग याद करने के लिए इस तरह से थोड़ा सा डेट को याद रख सकते हैं कि नीलम संजीव रेड्डी जो हैं ये 25 जुलाई से लेकर के अब तक हमेशा 25 जुलाई को ही डेट को रखा गया है। आप सभी लोगों का वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जो लोग इस चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।